कि पुरुतेक बहाद्दुर के 400 वे प्रकाश वर्ष के मैं संपूर्ण भारत के नागरिकों को शुब कामनाय प्रेशित करता हूं भारत वर्ष में अनेक संतों का योगदान रहा विशेशकर सिक समुदाय के जो पंज प्यारे जिसे हम बोलते हैं उन पंज प्यारों को जब आसी रक्षा के लिए प्यार आज पूरे देश में जिस तरह से संप्रदाय को धर्म मना दिया गया है वह एक बहुत बढ़ी चिंता का विशह है हमारे स्नातन संस्कृति में कि कई संप्रदाय रहे उन संप्रदायों में एक संप्रदाय, सिख संप्रदाय है, दूसरा जेन संप्रदाय है, आज भारत वर्ष में अलगाववात की जो चिंगारी फैली है, उसमें जेन धर्म को अलग मान लिया गया और सिख धर्म को अलग मान लिया गया जबकि ये सभी सनातन धर्म के हिस्सा है, य इंदू धर्म के अलग-अलग संपरदाय में से एक शेव संपरदाय है, एक शाक्य संपरदाय है, ये एक वैश्णव है, ये तीन जो मूल धारा हैं, उसके साथी जेन संपरदाय भी इसी धारा का हिस्सा है और सिख संपरदाय भी इसी धारा का हिस्सा है, हम गलती कहां करते है कि हम सिख को भी धर्म मान लेते हैं, अलग धर्म है, प्रतक धर्म है, जेन भी प्रतक धर्म है, घुरुत एक बहाद्दुर ने सबसे पहले यदि कश्मीरी पंडितों के उस बात को जब मुगल समराड औरंग जेब ने त्याचार करके और पूरे देश में हिंदूों के खिला ऐसे गुरुत एक बहाद्दुर थे, उन्होंने कश्मीरी पंडितों को सबसे पहले संडक्षन किया, इन दिनों कश्मीर फाइल्स बहुत चर्चा में हैं, लेकिन कश्मीर फाइल्स से पहले, यदि कोई लोम हर्शक, किसी रोंग्टे खड़े करने वाली एक दर्दनाग द दास्तान को यदि आप सुनना चाहें, तो वो सिख संपरदाय के इन गुरुओं की दास्तान सुनिए, उनमें गुरु तेक बहाद दूर है, जिनका नई दिल्ली के शीष गंज गुरुद्वारा, इनी के नाम से उसका शीष गंज इसलिए कि औरंग जेब ने उनसे का कि त तो इसलाम को स्विकार कर लो, तुम ये कच्छ, कंगा, कड़ा और ये केश हटा दो, और इसलाम को कबूल कर लो, उनका मैं मरते मर जाओंगा, मगर ये केश नहीं कटाओंगा, तो औरंग जेब ने अपने सेनिकों को आग्या देकर गुरु तेक बहादूर की वहीं दिल्ल के उस गुरुद्वारे के बहार उनका शीष काट दिया गया, जिसे आज हम शीष गंज गुरुद्वारा कहते हैं, और आज ही के दिन भारत के प्रधान मंत्री, आज देश भर के 400 रागी जत्था वहां जाकर आज शबद कीरतन करने वाला है, एक बड़ा अदूर्म दरश होगा, लेकिन जो जो त्याग बलिदान इन गुरुओं ने किया, सिख गुरुओं ने मतलब, जो सिख का मतलब है शिष्य, ऐसे पांच शिष्य उन्होंने तयार किये थे, जिन्होंने एक द्रड धर्म की रक्षा के लिए उन्होंने पांच जीवन में ऐसे आचार विचार को अपने हैं, जिसमें से केश, कंगा, कच्छ, कडा, ये सब उसी का हिस्सा है, गुरु के इस प्रकाश पर उपर मैं समस्त भारतवासियों को, विशेशकर सिख समुदाय के लोगों को जो इस भारतवर्ष की रक्षा के लिए बने थे, आज भी सिख समाज का बहुत बड़ योगदान भारतवर्ष की भारत की सेना में है, भारत के विवसाय में है, आज पंजाब के लोग जिस प्रकार से उद्यम शील है, जिस प्रकार क्रशी शेतर में पंजाब के लोगों ने अपना योगदान दिया, मैं समस्ताओं गुरु तेक बहादुर के इस प्रकाश पर हम सब लोगों को यही सिक्षा लेनी चाहिए कि जो समर्पन संस्क्रती के प्रती सनातन धर्म के प्रती उन्होंने जो त्याक किया अपना वलिदान दिया उसको हम भुलाने सकें आज हम छोटी छोटी बातों पर पता नहीं कितना गंदे गंदे बातें लोग शोशल वीडिया पर कर लेते हैं लेकिन यह नहीं सोचते कि इन गुरों का समर्पन कितना महान था आए हम सब नई पीड़ी को भी एक संदेश दे सकें कि इन जैसा सेक्रिफाइस तो आप नहीं कर सकतें लेकिन कम से कम जो इस देश की सनातन संस्कती इस परंपरा के वाह को उसकी रक्षा के आगे तो आगे रहकर कम से हम विचारों को मुल्यों को तो जिंदा रख सकें इतना ही मेरा आपसे कहना है एक बार नहां आप सबी को 400 प्रकाश पर्व की गुरुग तेक भाहद्दूर जी के साथ 400 प्रकाश पर्व की बहुत बहुत शुब काम नहीं बदाइं